Hello my youtube family, Radhe Radhe. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का वेलकम है आपके अपने Sunita Sharma vlog पर। तो मैं हो गई हूँ तैयार, जैसे कि आपने पिछली वीडियो में देखा होगा कि मैं कहीं जाने वाली हूँ, तो मैं तैयार हो चुकी हूँ और निकलने के लिए माँ बेटे तैयार हैं। <laughs> बेटा भी तैयार हो चुका है और मम्मी बेटे दोनों तैयार हो चुके हैं और निकलते हैं और वहाँ जाकर मिलते हैं कि क्या-क्या प्रोग्राम होगा, क्या-क्या होगा। वहाँ जाके आप लोगों को सब कुछ दिखाएंगे और जा कहाँ रही हूँ वो भी आगे आप लोगों को ब्लॉग पे पता चल जाएगा। तो हम लोग निकलते हैं ज़्यादा देरी ना करते हुए और चलते हैं।
और हम लोग निकल लिए हैं घर से और तीन बजे का टाइम हो रहा है यहाँ पर। शाम को जब निकले हैं तो तीन बजे का टाइम हो रहा है और पहुँच जाएंगे आराम से। तो मैं जा कहाँ रही हूँ वो भी मैं बता देती हूँ। मैं जा रही हूँ मम्मी पापा के घर, तो वहाँ पर जा रही हूँ मैं। वहाँ पर कल को कुछ पूजा रखी हुई है, तो इस वजह से जो है शाम को पहुँच जाऊँगी। वैसे बच्चे जो है पहले ही पहुँच गए हैं कुछ तैयारी करने के लिए, जो कि जो भी तैयारी होगी वो कर लेंगे बच्चे जाकर। और मैं अपना आज सुबह पहुंच जाऊंगी। तो सुबह जो है कुछ पूजा करानी है और मैं लगभग पहुंचने ही वाली हूँ, अब गांव से ज़्यादा दूर नहीं हूँ, पहुंचने ही वाली हूँ। और ये मैं देख रही थी, मोबाइल उठा के देखा, मैंने कहा गले में ना कुछ अजीब सा लग रहा था बहुत, लेकिन फिर भी मैंने जो है ये निकल ही नहीं रहा। बहुत कोशिश कर रही हूँ कि होता है ना गले में कभी कुछ पहनती नहीं हूँ, हल्का सा डाल लिया है मैंने, उसके बाद भी ये जो रेड कलर का धागा है ना हमेशा यही रहता है मेरे गले में। और मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ निकालने की। और यहाँ पर जो है बातें भी करती जा रही हूँ, क्योंकि एक भैया हैं जो हमें लेने आ गए थे वहाँ पर, और लेने क्या आ गए थे वो हमें मतलब फ़ोन ही करने वाली थी, तब तक ये भैया मिल गए, तो इन्होंने हमें पहचान लिया और हमें मतलब लेके जा रहे हैं घर। तो सारी चीज़ें होती हैं ना, कोई भी मिल जाते हैं तो वो सारी चीज़ें एक एक चीज़ें बताते जा रहे हैं कि ये ऐसे हो गया है, यहाँ पर ये हो गया है, यहाँ पर ये टंकी लग गई है। तो इस तरीके से बहुत ज़्यादा हर जगह गांव-गांव में अब सुविधाएं होती जा रही हैं हर जगह। तो अच्छा लगता है अपने जब <laughs> मायके में पहुंचते हैं तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और खुशी होती है एक अलग ही मम्मी पापा से मिलने की। और मैं घर पर पहुंच चुकी हूँ, काफ़ी देर बैठ बैठ चुकी हूँ, चाय वाय पी ली है और मम्मी पापा से खूब सारी बातें कर ली हैं। फिर ये दूध रखा हुआ था, दूध आया था तो मैंने कहा चलो इसको गर्म कर देती हूँ। मैं आ चुकी हूँ मम्मी पापा की किचन में, क्योंकि आप लोगों ने इससे पहले देखा होगा कि मम्मी जो है अंदर रूम में बैठकर बनाती थी, लेकिन अब जो है किचन में बच्चों ने शिफ्ट कर लिया है और ये हमारे लिए मंगा दिए हैं समोसे <laughs> पापा ने, क्योंकि बेटा जो है कुछ सामान लेने गया था तो उससे समोसे वगैरह मंगा दिए, चाय वाय पहले ही पी ली थी। और यहाँ पर लग चुके हैं तैयारी करने के लिए। खाना वाना खा लिया था और उसके बाद में हमने सोचा ना रात को कुछ काम कर देते हैं, जो काम ज़्यादा वाले होते हैं, ज़्यादा टाइम वाले काम होते हैं, जैसे कि प्रसाद बनाना। तो यहाँ पर कथा हो रही है तो कथा की वजह से जो है काफ़ी सारा प्रसाद बनता है। प्रसाद तो ऐसा है ना, जो भी आ जाए बहुत अच्छी बात है, जितने भी हाथों में मिल जाए। और यहाँ पे हो रहा है दूसरे दिन का टाइम, सुबह का टाइम, और सुबह का नहीं ये दोपहर का हो चुका है, जो कि कुछ ऐसा हुआ वहाँ पर गांव में, जो कि सुबह की जो पूजा थी, कथा थी, वो कैंसिल हो गई और जिस तरीके से होनी थी वो भी नहीं हुई। तो वो मैं आगे नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगी। तो यहाँ पर देखो खाने पीने की सब कुछ तैयारी हो चुकी है, छोले बन चुके हैं और बाकी खीर बनी है और आलू गोभी की सब्जी है। बहुत ज़्यादा मतलब सब कुछ बहुत अच्छा बना और रायता है और इधर का आलू गोभी की सब्जी जो है बन रही है अभी। और मम्मी को चैन नहीं पड़ा बिल्कुल भी, तो मम्मी भी यहाँ आकर बैठ गई हैं क्योंकि उनको अच्छा नहीं लगता कि बच्चे लगे हुए हैं और वहाँ पर ना सब लोग लग जाते हैं जो। और एक बुआ जी लगी हुई हैं, मेरी जो बुआ जी हैं वो भी हैं, तो वो भी लगी हुई हैं साथ में। और ये आ गए हैं थोड़ा सा अपना वो लगाने के लिए कि देखो मैं भी काम कर रहा हूँ दिखाने के लिए। तो यहाँ पर जो रायते के लिए जीरा भून रहे हैं <laughs> रायते में जीरा डाल डालने के लिए, तो ये भी अपना हेल्प करा रहे हैं। वैसे बच्चों ने बहुत हेल्प कराई थी क्योंकि रात में ही सब्जी वगैरह जो है रात में काट के रख ली थी इन्होंने, बच्चों ने। मैंने प्रसाद बनाया था। तो जैसे कि आपको पता ही है मम्मी से तो होता नहीं है, जो मम्मी तो बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं पैरों की वजह से। अब तो देखो यहाँ आकर बैठ गई हैं <laughs> इनको बिल्कुल भी मतलब ये वो नहीं हो रहा कि कैसे कर लेंगे सब, लेकिन सब जो है बहुत अच्छे से हो गया। देखो यहाँ पर रायता बन रहा है, तो रायते में जो है जीरा डालने के लिए बैठा हुआ है, ये जीरा भून रहा है। तो चल रही है सारी तैयारी चल रही है और आगे आने वाली वीडियो में मैं ज़रूर बताऊंगी क्या हुआ था ऐसा जो कि मतलब पूजा जो है बहुत शाम को हुई और उस तरीके से नहीं हुई जिस तरीके से होने चाहिए थी। तो यहाँ पर देखो पूजा की भी तैयारी हो चुकी है, सब कुछ पूरा तैयार हो चुका है। खाना पीना तो उधर तैयार हो ही चुका था। अब शांति से बैठकर जो है कथा सुनेंगे। कथा हो रही है, अब सिंपल सी हो रही है, पहले ऐसी नहीं हो रही थी, अच्छे से हो रही थी, लेकिन जो है बिल्कुल सिंपल करानी पड़ी। तो यहाँ पर सारी तैयारी हो चुकी है। पंडित जी अपना जो भी वहाँ पर पूजा पाठ की तैयारी करनी होती है वो सब कर रहे हैं और सब लोग आने वाले हैं। बहुत अच्छे से लगता है गांव में, बहुत सुनने के लिए आते हैं सभी जो है बैठकर कथा वगैरह कुछ भी होती।
जब उसमें होगा शिव जी आगे बढ़ गई, आगे चलती जा रही है ना। यानी सत्यनारायण सबको दे देते हैं, मान लीजिए धन दे देते हैं। आदिकाल सबसे सृष्टि की रचना हुई है, सत्यनारायण की कथाएं होती चली आ रही हैं। तुमने कराई तुम्हें दे देंगे धन, मैंने करवाई वो दे देंगे, इन्होंने करवाई इन्होंने दे देंगे, उन्होंने करवाई उन्होंने दे देंगे, सबको धन देते चले जा रहे हैं। उनके पास कितना धन है भाई, खत्म ही नहीं हो रहा। हाँ, कितना बड़ा गोदाम है उनके। या ताकत दे देते हैं तो उनके पास कितनी बड़ी कितनी ताकत है जो समाप्त नहीं हो रही। या मान सम्मान दे देते हैं तो उनके पास कितना मान सम्मान है जो समाप्त नहीं हो रहा। भाई काऊ चीजें खर्चा करें, काऊ देते जाएंगे देते जाएंगे तो फिर खत्म तो होती जाएगी। लेकिन वो खत्म नहीं हो रहा, हाँ, उसका अंत नहीं हो रहा। मालूम पड़ जाए कि सत्यनारायण कितने धनवान हैं, सत्यनारायण कितने स्वादिष्ट हैं, सत्यनारायण कितने ताकतवर हैं, सत्यनारायण कितने सुंदर हैं, सत्यनारायण कितने मान सम्मान वाले हैं, सत्यनारायण कहाँ रहते हैं, सत्यनारायण कैसे मिलेंगे, उनमें तो कछु नहीं मालूम पड़ेगा।
यहाँ पर जो भी बच्चों ने जो थोड़ी थोड़ी क्लिप शूट कर दी हैं वही मैं आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर जो है कथा चल रही है बहुत अच्छे तरीके से, और भी पूजा पाठ तो जो भी होता है सब कुछ अच्छा ही लगता है, लेकिन उसमें जो विघ्न आ जाते हैं ना बीच में, उससे थोड़ा सा मन ख़राब हो जाता है, क्योंकि सबका जो है मन ख़राब हो गया था। पंडित जी भी बहुत ज़्यादा थक गए थे जो भी हुआ था वहाँ पर उस तरीके से, क्योंकि रात में ही कुछ ऐसा हो गया था जो कि वहाँ पर सभी लोग रात से ही जो तीन बजे से जो है जगे हुए थे, सब सब पूरा जो आस पड़ोस में जितने भी होते हैं। और सत्यनारायण भगवान की कथा जो है लगभग समाप्त होने वाली है। बच्चों ने बहुत कम शूट किया है, पता नहीं किसने शूट किया है, जो कि ज़रा ज़रा सी क्लिप ली है, बहुत कम क्लिप ली है, तो इस वजह से। और जो हम सोचते हैं वैसा कभी नहीं होता, होता है ना। <laughs> और उधर पंडित जी को खाना वाना दे दिया है, उसके बाद में बच्चों को भी बिठा दिया है, क्योंकि बच्चे भी बेचारे इंतज़ार करते करते, लेकिन हाँ पता था बच्चों को, सबको बोल बोल क्या दिया था, सबको पता था कि अभी नहीं होगी कथा, तो शाम तक बेचारों ने इंतज़ार किया। तो यहाँ पर चार पाँच बज गए थे, चार बजे के करीब। और यहाँ पर जो है बच्चों का खाना पीना हो गया है, कुछ बाहर भी बिठा दिए हैं, कुछ इधर कमरे में बिठा दिए हैं, क्योंकि मम्मी के जो है कन्या लांगुर नहीं हो पाए थे नौमी पे ना, हो नहीं पाए थे, क्योंकि यहाँ से प्रिया भी नहीं जा पाई थी और मम्मी से तो होता ही नहीं है, तो इस वजह से जो है कन्या भी एक साथ ही कर दिया ये सब कुछ, कथा भी हो गई और कन्या लांगुर भी कर दिए। तो सब बच्चे बहुत आए थे, लेकिन वो सब धीरे धीरे आते रहे अपना आराम आराम से। तो यहाँ पर बच्चे जो है प्रेम से जो है खाना खा रहे हैं और सबको खाना पीना बहुत ज़्यादा पसंद आया, मतलब खूब सारी खाने की तारीफ़ की सबने, खीर वगैरह। और जो प्रसाद होता है, भगवान का जो प्रसाद होता है, वो तो सच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। कहते हैं ना, कभी हम घर में ऐसे बना लेते हैं ना, नॉर्मल बना के इस तरीके से खाएंगे तो कभी बिल्कुल वो वाला टेस्ट नहीं आता जो कि कथा के, सत्यनारायण भगवान की कथा के बाद में जो टेस्ट आता है प्रसाद में। तो सबको प्रसाद भी बहुत पसंद आया, मतलब बोल रहे थे बार बार आके कि हमें तो और और खाना है, बहुत अच्छा लग रहा है। तो मुझे भी बहुत अच्छा लगा कि जो भी मैं मैंने खाना पीना बनाया, मतलब बाकी तैयारी और सबने की, लेकिन खाना पीना मैंने बनाया। तो चलिए मिली मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ।